आज का युग कल युग और इस कल युग में विवाद होते ही रहते हैं। वही दूसरी ओर आए दिन क्रिकेटर्स किसी ना किसी कॉंट्रोवर्सी या स्पॉर्ट फिक्सिंग जैसे मामले में फस्ते रहते हैं। लेसली हिल्टन की डीटेल में एक वीडियो बनाएंगे। वही लेसली हिल्टन जिसने अपनी बीवी का मरडर किया था। अब जब वादा किया है तो निभाना पड़ेगा। लेसली हिल्टन क्रिकेट के इतिहास के इकलोते ऐसे क्रिकेटर थे जिनें फांसी की सजा दी गई थी। वेस्ट इंडीज के इस फास्ट बॉलर ने अपनी बीवी का मरडर किया था। जिसके बाद 17 मई 1955 को उन्हें जमाइका में फांसी दी गई। साल 1934-35 में लेसली हिल्टन ने R.E.S. White's Englishman के खिलाफ कडियर की पहली टेस्ट से रीज खेली थी और इस दोरान उन्होंने 13 विकेट चटकाए थे। आखिर क्यों लेसली हिल्टन ने अपनी बीवी का मरडर किया और क्यों उन्हें फांसी दी गई। सारा माजरा समझाएंगे तैह खाने की तैह तक जाएंगे कहानी को निचोड़ कर आपके सामने रखेंगे लेकिन इसके लिए आपको ये वीडियो अंत तक देखना होगा। लेसली हिल्टन का डेबियो बार बार डोस के कैसिंग्टन ओवल के मैदान पर हुआ था। जब इंगलेंड के 81 रन पर 7 विकेट किर चुके थे तब ही इंगलेंड ने पारी को डिकलियर कर दिया। उस दिन वेस्ट इंडीज के कप्तान जैकी ग्रांट ने पता नहीं क्या सोचकर हिल्टन को ओपनिंग करने के लिए भेज दिया। हिल्टन ने टिक कर अपनी टीम के लिए सबसे ज़्यादा 19 रन बनाए। लेकिन तब ही बाडिश ने फिर से अपने रंग दिखाने शुरू कर दिये। पिचे ज़्यादा गीली होने की वज़े से बल्लेबाजी लगबग नामुम्किन हो गई थी। जब वेस्ट इंडीश के 6 विकेट पर 51 रन हो चुके थे तब ही विंडीश टीम ने पाड़ी डिक्लियर कर दी और इंगलेड की टीम को बल्लेबाजी के लिए नेउता दे दिया। दूसरी पाड़ी में वेस्ट इंडीश की तरब से मार्टिन डेल ने 5 विकेट चटकाए वहीं हिल्टन को भी अच्छा उचाल मिला लेकिन उनके अंदर अनुभवगी कमी साब थी की। क्रिकेट में डेब्यू करने के बाद अगले महीने लेस्ली हिल्टन को एक लड़की से प्यार हो गया। लेकिन कहानी में ट्विष्ट साल 1954 में आया जब दोनों के बीच के रिष्टे खराब हो गए। लड़लिन अक्सर अपने ड्रिस मेकिंग बिजनेस का बहना बना कर न्यू यू यॉर्क जाने लगी। और इसी साल हिल्टन को मिली एक कुमनाम चिट्थी जिसमें ये साफ दोर पर लिखा था कि उनकी बीवी का नाजायज रिष्टा ब्रूपलीन एवेन्यू में रहने वाले रोये फ्रांसिस से हैं। चिट्टी पढ़ते ही हिल्टन बेचैन हो गए लेकिन इस बात की भनक उन्होंने किसी को नहीं लगने थी। हिल्टन ने तुरंत अपनी बीवी को टेलीग्राम देकर बुलाया। थोड़ी कहा सुने के बाद लड़ी लौट आई और वापस आने के बाद उन्होंने किसी भी तरह के नाजायज रिष्टे से मना कर दिया। लड़ी ने कहा कि फ्रांसिस से उनकी केवल जान पहचान है। इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। और इसके बाद मामला धीर दे शान्त हो गया। कुछ ही दिनों के बाद हिल्टन को वो चिठ्टियां मिली चो उनकी बीवी फ्रांसिस को भेजा करती थी। फिर क्या था हिल्टन का गुसा साथवे आस्मान पर पहुँच गया। रात में हिल्टन ने अपनी बीवी को जगाया जिसके बाद दोनों के बीच काफी बहस हुई। लंबी बहस के बाद लड़नी ने ये मान दिया कि उनका फियर फ्रांसिस के साथ चल रहा है। दाग दी। जब मामला कोर्ट में पहुँचा तो हिल्टन ने अपनी सफाई में कहा कि उन्होंने खुद को गोली मारने की कोशिश की थी लेकिन गलती से उनकी वाइफ को गोली लग गई। हलांकि कोर्ट ने इस दलिल को खारिज कर दिया क्योंकि लड़नी की बॉड़ी में साथ बोलियां मिली थी। हिल्टन को बचाने की काफ़े कोशिश की गई थी तेकिन सारी कोशिश नाकाम रही। यहां तक ही विम्बियन ब्लैक और नोयल नेदर सोल जैसे नामी वकील भी हिल्टन को बचाने में नाकाम रहे। 20 अक्टूबर 1954 को कोर्ट ने उन्हें लडलिन के मर्डर का दोसी पाते हुए फांसी की सजा सुना थी। हिल्टन की फांसी का दिन तैह हुआ था 17 बई 1955 और इसी दिन और स्ट्रेलिया और वेस्ट इंडीज के बीच केसिंग्टन ओवल के मैदान पर ही टेस्ट मैच खेला जा रहा था। वेस्ट इंडीज के सलामी बल्लेबाग जॉन होल्ट क्रीच पर स्ट्रगल कर रहे थे और इसके बाद उन्होंने स्लिप में दो आसान कैच भी छोड़ दिये तबी दर्शकों के बीच एक बैनर दिखा जिस पर लिखा था हैंग होल्ट सेव हिल्टन लेकिन हिल्टन को बच लेसली हिल्टन की जिंदिगी एक अपराधी के तौर पर खत्व हुई दोस्तों आज की समय में कई बार ऐसा देखने को मिला है कि खिलाडी फिक्सिंग जैसे गलत काम करते हैं और इस खेल की गरीमा को गिराने की कोशिश करते हैं लेकिन जब तक खिलाडियों के अंदर खे करें और बेल आइकन पर क्लिक करें